नमस्कार दोस्तों मैं दिलियश खकराथ आप सबका अपने यूट्यूब चैनल के स्वागत करता हूँ आज हम बहुत ही अच्छी इंट्रेस्टी मल्टिप्लिकेशन टेकिनिक सिखने वाले हैं जिसमें हम स्टेंडिंग यानि कि वर्टिकल लाइन और स्लिपिंग यानि कि होरिजन्टल लाइन का यूज करके देखेंगे कि कैसे मल्टिप्लिकेशन किया जाता है तो देखते हैं पहला एक्सांपल जैसे यह हमें मल्टिप्लाई करना है 121 इंटू 31 तो इसमें क्या करना है हमें पहले देखना है इसमें तीन डीजिट है इसमें दो डीजिट है तो यह जो वन है तो हमें क्या करना है सबसे पहले एक वर्टिकल लाइन ऐसे ड्रो करनी है फिर थोड़ा स्पेस रखना है फिर second digit है 2 तो मैं दो vertical line यहां पर ड्रो करनी है फिर से थोड़ा gap रखेंगे फिर 3 डिजिट है 1 तो यहां पर तीसरी vertical line ड्रो करेंगे यह हो गया vertical line और यह हमारा पहला जो digit थे उनका अब यह हम देखेंगे जो यह दूसरा है दूसरा जो digits है उसको कैसे करेंगे तो पहला उसमें digit है 3 तो हम 3 horizontal line draw करेंगे और उसमें दूसरा digit है 1 तो 1 horizontal line draw करेंगे अभी हमें क्या करना है अभी हमें इसको diagonally divide करेंगे तो इसको ऐसे divide करेंगे तो ये छोड़ा ठीक चली अभी हम लोग ये गिनेंगे कि यहाँ पे कितनी जगा पे ये blue line यानि कि first वाले जो digits थे और black line यानि कि जो दूसरे वाले digits से उन दोनों में cross किया तो यहाँ पे ये 1 2 and 3 तो पहला digit जो इसमें आएगा इस आंसर का होगा 3 फिर हम इधर देखेंगे ये 1 2 3 4 5 6 7 तो जो दूसरे digit आएगा होगा 7 अब तीसरा देखते है 1 2 3 4 एड़ तो तीसरा डीजिट होगी है 5 और चो और जो चोथा डीजिट है वो है 1 तो ये हो गया 3,7,5,1 ये ही आंसर होगा ये दोनों multiplication अभी एक और एक्जम्बल दिखते है जिसमें कि एक डीजिट जो है वो जीरो है मानो कि 1,0,1 इंटू 1,1 को multiply करना है तो पहले जैसे आपने किया था पहला डीजिट है 1 और जैसे कि आप जानते हैं कि किसी भी चीज़ को 0 से multiply करते हैं तो उसका आंसर क्या आता है? 0 तो हम क्या करेंगे? यह जो 0 है उस लाइन को हम रेड वाली लाइन बनाएंगे ताकि हमें याद रहे कि यह लाइन हमें consider नहीं करनी है यह हम इदर 0 लाइन बना देते हैं फिर देखते हैं और एक लाइन है 1 की और space रखा और इदर यह 1 की है अभी इसको किस से multiply करना है? 11 से अभी बार यह आईए है horizontal लाइन की तो क्या करेंगे पहला line इससे horizontal line हो गया फिर space रखा फिर से एक और line हो गया अभी यहाँ पे जब हम इसको divide करते हैं तो इससे divide करेंगे यह एक हो गया right फिर यह एक हो गया फिर यह एक हो गया और यह अभी जब हम इस पर digit सखने जाएंगे तो इससे लिखेंगे यहाँ पर तो common है red line नहीं है यहाँ पर ब्लू और ब्लेक का ही combination है तो इसको यह वन हो गया आपका यहाँ पर यहाँ पर red line जो zero करना है तो इसको हमें count नहीं करना है हमें सिर्फ यही count करना है इधर हो गया one फिर यहाँ पर देखिए यह हो गया one and यह count नहीं करना है तो यह भी हो गया one और यह चोथा डिजिक जो है वो हो जाएगा और एक और तो आंसर क्या हो जाएगा one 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 तो इसका आंसर यहीं आएगा one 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 और एक एक जम्बल देखते कि जिसमें multiplication था जब आप यह तो ठीक है कि यह one two three दिजिट थे जिनको दूसरी डिजिट से multiply करते थे तो single डिजिट में अंसर आ था बट जब हम लोग मालों की एक जम्बल लेते 15 इन्टू ट्वेल करते हैं तब क्या होता था था इन्टू ट्वेल तो टेन हो जाता है तो दो डिजिट हो जाएगे उस केस में केसा होता है कि आपको जैसे पहले ही हम गये थे पहले बन लेना है फिर 5 है तो 5 पर्टिकल लाइन बनानी हमें 1 2 3 4 5 अभी पारिया और रिजन्तल लाइन बनाने की तो उसमें पहला डिजिट है 1 फिर दूसरा डिजिट है 2 अभी हमें क्या करना है अभी हमें डाइगनोल बनाना है डाइगनोल कैसे बनाएंगे इसमें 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 बनेगा यह आपका होगया 1 यह 2 और यह 3 तो आंसर जो वह थ्री डिजिट में आएगा इदर स्वरी जब कांसर आएगा हो आएगा 3 डिजिट क्या हम ज़रू है चलो देखते हैं पहला डिजिट से हम इसमें शुरू नहीं करेंगे हम इसमें क्या करेंगे हम इधर से काउंट करेंगे तो इधर देखिया यह कब कितनी बार क्रोश किया 1 2 3 4 5 5 6 7 8 9 10 अभी 10 आ गया अभी 10 तो इधर लिखेंगे तो इधर प्रोब्लेम हो सकता है तो हम क्या करेंगे उसका जो लाश्ट डिजिट है 10 का लाश्ट डिजिट क्या होदा है 0 फिर जो यह 1 है उसको हम यहाँ प्लस करेंगे 1 प्लस ठीक है और यह आंसर देखिया विए 1 2 3 4 5 6 7 तो 1 प्लस 7 इधर करेंगे तो हो जाएगा आपका 8 और इधर एक है उसको 1 तो आंसर क्या हो गया 1 8 0 तो आप इसको multiply करके calculate करके देख लिजिए या calculator का यूज करके देख लिजिए यही आंसर हैगा 1 8 0 अब आप आपको सबको समय में आ गया होगा कि यह कैसे vertical line और horizontal line का यूज करके हम लगोंने multiplication किया और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इसको अपने दोस्तों family के साब ज़रूर share करें आपको हमारी चैनल पर ऐसे ही वीडियो मिलते रहेंगे हमारी चैनल को ज़रूर subscribe करें thank you very much